नमस्कार दोस्तों, अभी इस वीडियो में हम square root of six find करना सीखेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, अन्य वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, उन्हें जाकर देखो। बहुत आसान है दोस्तों। यहाँ पर हम अपना long division method काम में ले रहे हैं, जिसमें आपको केवल तीन स्टेप करने हैं। देखिए यहाँ पर मैं सिक्स को इस हिसाब से लेता हूँ, उसके बाद मैं देखता हूँ कि ऐसी कौन सी संख्या है जिसका खुद के साथ गुणा करने पर, यह आपका पहला स्टेप है, या तो सिक्स आ जाए या सिक्स से जस्ट कम आए। देखो टू मल्टीप्लाई टू फोर होता है, उसके बाद मैंने चेक किया थ्री मल्टीप्लाई थ्री के लिए भी जो नाइन होता है, जो देखो क्या है यहाँ पर सिक्स से बड़ा है तो इसको हम नहीं लेंगे। यहाँ पे हमने किसको लेना है, टू को लेना है। यह आपका सेकंड स्टेप, टू को इस प्रकार से लिखना है, जिस संख्या को हमने लिया इसको एक बार ऊपर यहाँ ऐसे लिख देना, इसका जो मल्टीप्लाई है इसके जिस नीचे लिख देना। तीसरा स्टेप माइनस करना है, इनको ऐड करना है। अब देखो आगे पॉइंट लगा देंगे, यहाँ पे इसके पीछे दो जीरो लगाएंगे। ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। देखिए एक साथ कितने जीरो लगे हैं, दो जीरो एक साथ लगे हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे मेरा नया संख्या क्या बन गया है, दो सौ मेरा नया संख्या बन गया। यहाँ पे कितना है, चार। चार के पीछे ऐसा कौन सी संख्या लूँ उसका मल्टीप्लाई करूँ कि मेरा यहाँ पर दो सौ आ जाए, दो सौ से जस्ट कम आए। तो इसका मैं आपको आइडिया बता देता हूँ। देखो चार को हम पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, कितना, बीस आता है, ठीक है। तो यहाँ पे बीस है, यानी यहाँ पर ये जो संख्या आई है इससे छोटा लेना, तो इससे मैं छोटा कितना, चार लेता हूँ। चार चौक सोलह, एक हंचल चौका सोलह, एक सत्रह, एक सौ सत्रह आ गया। किसको लिया दोस्तों, चार को लिया, सेटिंग बैठा। पाँच को लेके आप चेक कर लेना, पाँच का जो मल्टीप्लाई आएगा वो इससे बड़ा आएगा, ठीक है। क्यों बड़ा आएगा, बीस ये होता है और इसके पीछे देखो पाँच मल्टीप्लाई पाँच पच्चीस, दो क्रिया आएगा, बीस दो बाईस, ठीक है। ऐसे है जो आपका डायरेक्ट आइडिया लगाने से काम आसान हो जाता है, आपकी स्पीड बढ़ जाती है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कितना है दोस्तों आपका 176 आया, ठीक है। उसके बाद आगे वही आपका स्टेप, थर्ड स्टेप, इसको माइनस करना है और इसको प्लस करना है। तो मैं माइनस करता हूँ, यहाँ चार आ जाता है, यहाँ दो आ जाता है, चौबीस आ गया। इनको हमने प्लस किया तो अड़तालीस आ गया। पॉइंट लगा रखा है तो आपके इसके दो जीरो पीछे लिख देने हैं, ठीक है। घटाते ही दो जीरो लिख देने हैं, पॉइंट लगाने के बाद हर स्टेप में ये होगा, कॉमन है। अब यहाँ पे संख्या कितना बन गया है आपका, चौबीस हुई है, कितना है अड़तालीस। अड़तालीस के पीछे समय कौन सी संख्या लूँ उसका मल्टीप्लाई करूँ जिससे मेरा ये आए। देखो यहाँ पे छः को मैं, सॉरी चार को छः से गुणा करता हूँ, छः चौक चौबीस आता है, यानी मेरा पाँच लेने से काम हो जाएगा, ठीक है। पाँच को लेके मैंने मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे पच्चीस आ गया, दो केरे चला गया चालीस, बयालीस, चार केरे आ गया बीस, चौबीस। ओ अब की बार देखिए यहाँ पे देखिए, हाँ एग्जैक्ट पहुँच चुके हैं, फिर भी देखो ज़्यादा बड़ा नहीं है तो हम एक बार नीचे उतर जाएंगे। किसको, चार को लेने से आपका काम हो गया, मल्टीप्लाई किया सोलह आ गया, एक कैरी चला गया, बत्तीस एक तैंतीस, तीन कैरी आ गया, सोलह तीन उन्नीस आ गया, माइनस किया चार आ गया, यहाँ पे आपका कितना छः आ गया। उसके बाद यहाँ पर कितना आपका तेरह होगा, तेरह में से नौ गया, चार आ गया, चार सौ चौंसठ आ गया। पॉइंट लगा रखा है तो यहाँ पे मैं दो ज़ीरो लगा दूंगा, यहाँ पे इसको मैं ऐड कर दूंगा। हाँ तो ये आपका आ गया। ये अब नया संख्या यहाँ पे क्या बन गया है दोस्तों, ये आपका नया संख्या बन गया। यहाँ पे कितना है चार सौ अट्ठासी, इसके पीछे ऐसी कोई संख्या लेंगे उसका मल्टीप्लाई करेंगे और ये आपका प्रोसेस है जो इस प्रकार से आगे कंटिन्यू होता रहेगा। जहाँ तक हमें पॉइंट के बाद square root का वैल्यू निकालना वहाँ तक कैलकुलेशन करेंगे। तो यहाँ पे अंडर रूट सिक्स का वैल्यू कितना आ गया, टू पॉइंट फोर फोर आपका अंडर रूट सिक्स का वैल्यू आ गया है। धन्यवाद।